हेलो दोस्तों, 7k Kitchen में आपका फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, गर्मियों का सीजन चल रहा है और बहुत ही tasty सा पुदीने का रायता आज मैं आपके लिए बनाऊंगा और बूंदी वाला रायता है। बूंदी और पुदीने का रायता इतना tasty होता है ना दोस्तों, अगर आपने एक बार बना लिया ना तो पूरी गर्मियाँ आप इसे बनाते रह जाओगे। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है, तो बाउल में लेंगे हम 100 ग्राम दही। तो दही आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ले लीजिए, कितने बंदे हैं और कितने बंदे का बनाना है उस हिसाब से आप दही को ले लीजिए। तो सबसे पहले तो हम दही को फेंटेंगे, अच्छे से फेंटना है, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल लम्स फ्री होना चाहिए। तो इसे फेंटते जाएंगे, अच्छे से फेंटना है। तो पानी यहाँ पे अभी हम बिल्कुल भी नहीं डालेंगे क्योंकि इसे अच्छे से फेंटना है और फेंटने के बाद इसके अंदर पानी डलता है। तो चलिए यहाँ पे फेंट लिया है, तो अब हम डालेंगे इसके अंदर बूंदी और पुदीने का रायता। दोस्तों अगर आप गर्मी में खा रहे हैं ना तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, पुदीना बहुत ही अच्छा होता है, पेट को बिल्कुल ठंडा रखता है। तो पुदीने को डालना कैसे है, बस इस तरह से आपने पत्ते को ले लेना है और हाथों से तोड़ना है इसे। तो हाथों से ऐसे तोड़ के डालेंगे, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, जितना पीसने का नहीं आता। तो इस तरह से हाथ से तोड़ लीजिएगा, चक्कू का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और हाथों से तोड़ के इसे इस तरह से क्रश करके डालेंगे ना तो दोस्तों पुदीने का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसके अंदर, बहुत ही अच्छी फ्रेगनेंस आएगी इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने पुदीना डाल लिया, तो पुदीना आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से आप डाल लीजिएगा, पुदीना बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा और गर्मियों में तो पुदीना बिल्कुल पेट को ठंडा रखता है। तो यहाँ पुदीना डालने के बाद अब हम डालेंगे आइस क्यूब। तो 4 से 5 इसमें डालेंगे आइस क्यूब। तो यहाँ पे मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर बहुत ही थोड़ा सा और स्वाद अनुसार नमक। आप चाहें तो इसमें भुना हुआ जीरा डाल सकते हैं। भुने हुए जीरे की रेसिपी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दी है, तो आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं किस तरह से बनता है। तो चलिए नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो हमारा बूंदी रायता बनकर तैयार हो गया, वो भी पुदीने वाला। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अभी हम इसको गाढ़ा ही रखेंगे, जब हमें खाना है तो इसको थोड़ा सा पानी डाल के हम पतला कर लेंगे। और मुझे तो गाढ़ा गाढ़ा रायता बहुत ही पसंद है, अगर आपको पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बनकर तैयार हो गया बहुत ही tasty, बहुत ही यमी सा बूंदी और पुदीने का रायता। तो ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, ताकि मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी ले लाता रहूं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। तो चलिए बनकर तैयार हो गया बहुत ही tasty, बहुत ही यम्मी सा बूंदी और पुदीने का रायता। तो इस गर्मियाँ आप भी इंजॉय कीजिए, बहुत ही tasty रायता।